जब से हम यहाँ आए हैं और बैठे हैं आप अपनी कब्र से आधे घंटे नजदेखें आपको बीमारों के लिए बनाए किसी घर या एक हॉस्पिटल वार्ड में जाकर सेवा देनी चाहिए जहां लोग मरते हैं मेरा सवाल ये है मान लीजिए मानवता इस कठिन समय को पार कर लेती है फिर हम क्या करेंगे अगर हम एक आदर्श समाज बन गए जहां हर कोई शानती से साथ में हैं तब हमारे खेल का अंध क्या होगा हम किस चीज के लिए प्रतनिशीर होंगे आपके और इन लोगों के बीच कोई डील है क्या देखे इसे इस तरह सूचिए क्योंकि असल में आप ये पता नहीं लगा सकते कि ये सारे लोग क्या चाहते हैं खुद को देखिए अभी आप सोच रहे हैं कि आपको एक इंजीनियर बना है मान लीजे मैं आपको इसी पल एक इंजीनियर बना दू फिर आप सोच रहे हैं आपको एक जॉब चाहिए मैंने जॉब दिला दिया फिर आप प्रमोशन की सोच रहे हैं मैंने करवा दिया फिर एक अवार्ड चाहिए मैंने दिलवा दिया, फिर आपको लगता है कि आपको दॉलाद चाहिए मैंने ठीक अभी आपको दे दी हर वो चीज जिसका आप सपना देख सकते हैं मैंने इसी वक्त आपको दे दिया, अब आपको क्या चाहिए मुझे नहीं पता माननी जी मुझे एक जॉब चाहिए मैं अभी एक जॉब के लिए कोशिश कर रहा हूँ अब हम खेल के अंत की बात कर रहे थे न आपको जो भी चाहिए था आपको इसी वक्त मिल गया वो चीजें जिनकी आप कलपना कर सकते हैं चीजें जिनकी आप कलपना तक नहीं कर सकते हैं सब कुछ आपको अभी मिल गया अब आपको क्या चाहिए मुझे नहीं पता होगा आप क्या करूं इस पर थोड़ा गौर कीजे देखे जब आप ये कहते हैं तो उसका मतलब है कि आप अपने जीवन में बस संघर्ष चाहते हैं एक जाब पाने के लिए तीन साल लगेंगे फिर आप फिल करेंगे वाँ मुझे जाब मिल गया उन सभी लोगों को देखे जिनके पास अच्छे जॉब्स हैं उन्हें सडक पर चलते हुए देखे क्या उन सबसे आनंद और पर्मानंट अपक रहे हैं हलो दुखी लोग हैं उन्हें काम पर जाने में ब्लड प्रेशर हो रहा है उन्हें हर तरह की बीमारी हो रहे हैं वो भागल हुए जा रहे हैं तो आपको क्या चाहिए यहां कोई लड़की है क्या आपको क्या चाहिए मैं नहीं जानता अब यह अच्छा है मैं नहीं जानता मुझे पसंद है क्योंकि वाकई आप नहीं जानते हर कोई अपने आपको जीवन के हर कदम पर बिलकूफ बना रहा है यह सोचकर यह चाहिए कि मुझे इंजीनर बनना है इंजीनर बनना है मुझे ये आपको 5-7 साल के लिए बिजी रखेगा फिर मुझे जॉब चाहिए जॉब जॉब ये आपको 1-2 साल और बिजी रखेगा फिर मुझे ऐसा जॉब चाहिए वैसा जॉब चाहिए आपको ये और 8-10 साल के लिए व्यस्त रखेगा मुझे इतना पैसा चाहिए, उतना धन चाहिए, और 25 सालों के लिए आपको विजी रखेंगे मुझे इस तरह की लड़की चाहिए, उस तरह की लड़की चाहिए, उस तरह का लड़का ये आपको कुछ साल व्यस्त रखेगा फिर बच्चे हो जाएंगे मैं अपने बच्चे को ये बनाना चाहता हूँ ये ये चलिए हम आपके अंतिन संस्कार की तैयारी कर रहे हैं आपको ये समझना पड़ेगा आपको बस इतना समझना पड़ेगा चाहे अभी आप अपने जीवन को हर तरह के संदर्ब दे रहे हैं असल में आप जिसे अपना जीवन कहते हैं वो बस समय और उर्जा का एक खास कॉंबिनेशन है हां? यहां बैठे हुए हम सब के लिए समय निकलता जा रहा है क्या आप इसे पिछे कर सकते हैं? यह हम सब के लिए निकला जा रहा है यहां जो टिक-टिक हो रहा है वो घड़ी नहीं है यह हमारी जिंदगी निकलती जा रही है है कि नहीं? जब से हम यहां आए हैं और बैठे हैं आप अपनी कबर से आधे घंटे नजदीक हैं चाहे आप कितने भी जवान हों आप वहीं पहुँचने वाले हैं है न? हाँ या न? तो यह एक समय अवधी है और उस समय को कोई मैनेज नहीं कर सकता क्योंकि यह सब के लिए एक ही गती से जा रहा है आप कुछ करें, आप कुछ ना करें आप सोए हों, आप जागे हों खुश हों, दुखी हों आप चाहे जो कर लीजे यह बड़ी निर्दैता के साथ निकलता जा रहा है तो एक उर्जा है जिसे आप जीवन कहते हैं इसे आप कई स्तर तक ले जा सकते हैं अगर आप ऐसे हैं मैं क्लास्रूम एक्स्प्रेशन की बात कर रहा हूँ अगर आप ऐसे हैं 24 घंटे, 1000 साल जैसे लगते हैं लेकिन आप देखेंगे किसी एक दिन आप बहुत खुश हैं 24 घंटे पुफ एक पल जैसे निकल गए हाया न तो समय एक बहुत ही सापेक्षिक और व्यक्तिका तनभव है अगर आप आनंद में हैं और आप 100 साल जीए ये कुछ पल जैसा मैसूस होता है ये बस चला गया सिर्फ दुखी लोगों की लंबी जिन्दकी होती है क्योंकि अगर आप दुखी है तो आपको हमेशा ये लगेगा कि जिन्दकी बहुत लंबी है आप इसे छोटा करना चाहेंगे पर अगर आप आनंद में हैं तो जितनी संभावनाएं एक इनसान में मौजूद हैं इससे पहले कि आप उन्हें खोच पाई ये खत्म हो जाती हैं सच में इसमें इतनी सारी संभावनाएं चुपी हैं तो आपको अपनी उर्जाओं को मैनेज करने की जरूरत है क्योंकि जीवने ऐ खास मादरा की उर्जा है या सीमित नहीं है पर इसे बढ़ाया जा सकता है मान लिजे आप उर्जा के एक स्तर पर काम करते हैं तो जो आप दस साल में कर पाएंगे उसी चीज को आप एक साल में कर सकते हैं अगर आप उर्जा के एक दूसरे स्तर पर काम करें मान लिजे ये दोनों लोग 100 साल जिये तो उनके प्रभाव और उनके अनुभव की गहनता की अगर बात हो तो एक इनसान 1000 साल जिया और दूसरा 100 कश्टदाई साल तो आप बस इतने ही कर सकते हैं अभी शायद आप सोच रहे हैं इंजीनियर ये या वो ये सब सीमित संदर्ब हैं जो आप अपने लिए बना रहे हैं बुन्यादी तौर पर एक जीवन के रूप में ये बस समय और उर्जा है है न सवाल ये है कि आप इससे क्या बनाते हैं कि आप इससे कुछ बनाना चाहते हैं ये कोई विवश्टा नहीं है कि आपको इससे कुछ बनाना ही है जब मैं इससे कुछ बनाने की बात कह रहा हूँ तो मैं सामाजिक परिपेक्ष की बात नहीं कर रहा हूँ आपको समाज में क्या बनना चाहिए? मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ. बुनियादी तोर पर आप यहां एक जीवन के रूप में जीवन को अनभव करने आए हैं. सवाल ये है कि कितनी भविता से, कितनी गहनता से, अभी अगर लोग जीवन को अनभव करना चाहें, तो वो क्य आप प्रेयोग कर रहे हैं, वो ये प्रेयोग करेंगे, नहीं ये नहीं, ये वाला. हाँ, मैं जानता हूँ आप लोगों को. या फिर वो ये प्रेयोग करेंगे या कुछ और करेंगे वो प्रेयोग ये कर रहे हैं कि अपनी ख्षमिताओं को नीचे कैसे लाया जाए पता है, अमेरिका के कुछ राज्यों ने गांजे को लीगल कर दिया है तो जब मैं वहां के कुछ कॉलेज या विश्वे दियालेयों में गया तो हम उट से पुछते हैं, सद्गुरु आप इस बारे में कुछ क्यों नहीं करते हैं आपको, आपको हमारे लिए गांजे को लीगल करवा देना चाहिए माने कहा नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है अम गांजे को लीगल कर देंगे, कोकेन को भी लीगल कर देंगे, मैठ को भी लीगल कर देंगे क्या प्रॉब्लम है? कुछ प्रॉब्लम नहीं है बस इतनी सी बात है कि आप इसे क्यों लीगल करवाना चाहते हैं ताकि आप फूख कर कॉलेज आ सके हैं, है ना? चलिए यह ठीक है पर मान लीजिए आपको एक हवाई जहाज में आत्रा करनी है और पाइलेट पूरा फूख कराता है आप उसके साथ उड़ना चाहेंगे? क्योंकि यह बंदा तो बिना हवाई जहाज के उड़ रहा है ओके, आपको बात समझ में नहीं आ रही है आपको एक बड़ी सर्जरी करवानी है और सर्जर्ण पूरा फूख कराता है आप करवाना चाहेंगे? अरे नहीं इसका मतलब आपको साफ समझ में आता है कि यह आपके एक्षमताओं को कम करता है मैं चाहता हूँ कि आप सब इस पर गौर करें क्या आप यह मानते हैं? कि आप अपने जीवन को उपर उठा सकते हैं अपनी एक्षमताओं को नीचे ला कर अगर आप इस जीवन को बहतर बनाना चाहते हैं तो आपको अपनी एक्षमताओं को सुपर बनाना होगा यही एक लौता और एक मात्र तरीका है कि आप जीवन को बहतर बना सकते हैं आप अपनी शमताओं को कम करते हैं और फिर सोचते हैं जीवन बहतर हो जाएगा ये किस तरह की बेव कोफी है? सिर्फ इसलिए क्योंकि ये आपको थोड़ा सा ऐसा बना देता है मैं आपको हर समय ऐसा महसूस करवा सकता हूँ कैसे रहगा? बिना किसी पदार्थ के मैं हर वक्त ऐसे ही हूँ मेरी आँखों को देखिए मैं नशे में हूँ कोई पदार्थ कभी नहीं चुआ पर पूरी तरह नशे में हूँ हर वक्त क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें कि इस धर्ती की सबसे बड़ी chemical factory यहां है अगर आप इसके एक अच्छे manager हैं तो जो भी अनुभव आप चाहता अपने अंदर से बना सकते हैं और अपने एक्षमताओं को भी उपर उठा सकते हैं अगर आपको कोई अनुभव हो रहा है तो उसकी अनुभूती के लिए भी आपके एक्षमताओं को बहतर बनना होगा है न क्या ये शरीर इस धर्ती पर सबसे बड़ी chemical factory है सबसे उन्नत और जटिल है आप मुझे सहमत हैं क्या यहां chemical engineers है तो मैं पूछ रहा हूँ कि आप अपने system को कैसे manage कर रहे हैं इस बारे में आपने क्या किया है हमने आपको इतनी जटिल machine दिये कि आपने कम से कम user manual पढ़ा है नहीं बस ऐसे ही आप इसे चला रहे हैं और सोचते हैं कि कुछ अंदर डाल लेने से यह बहतर हो जाएगी नहीं विश्वास मानिये इस जीवन को बहतर बनाने का एक और एक लौता तरीका है कि आप अपने इक्षमताओं को एकदम निखार ले जिस तरह आप देखते हैं जिस तरह आप सुनते हैं सूंगते हैं स्वाद लेते हैं छूते हैं अगर ये बहतर हो जाएं तो कई माईनों में जीवन बहतर हुआ की नहीं इसमें और भी बहुत कुछ है पर मैं कह रहा हूँ कि आप अपने अनुभव से जो जानते हैं मान लीजे आपके बगल में जो बैठे हैं आप उनसे दुगना बहतर देख सकें क्या आपका जीवन बहतर हुआ अगर आप दूसरे से बहतर स्वाद ले सकें जीवन बहतर हुआ की नहीं अगर आप बहतर महसूस कर सकें क्या आपका जीवन बहतर हुआ अगर आप बहतर सुन सकें, जीवन बहतर हुआ, इस तर पर आप ये समझ सकते हैं, पर मानवी एक्षमताओं के और भी कई आयाम हैं, अगर आप इन्हें बहतर कर लें, तो यहां बैठे हुए, आप आनंद में डूबे होंगे, बस यूँ ही यहां बैठे हुए, आप किसी बक कुछ होता, तब आप क्या चाहते हैं? अगर आपके पास वो सब कुछ होता, जिसकी आप कल्पना कर सकते हैं, सब कुछ ठीक यहां हो, अब आप क्या चाहेंगे? आपको इस पर विचार करना चाहिए, न? मैं आपको उतर नहीं दूँगा, अगर आप इतने विचार का भी अपने जीवन में निवेश नहीं करना चाहते, तो इसका मतलब है कि आप बहुत नजदीक का ही देख पाते हैं, हलो? यह गौतम बुद्ध के साथ हुआ है, आपने गौतम के बारे में सुना हैं, गौतम बुद्ध? क्यूंकि उनके पिता ने कोई जोतिशी अनुमान सुना जहां एशो अराम है, सब कुछ जो आप सोच सकते हैं, वहां मौझूद है, एक बहुत सुन्दर युवा लड़की से उनकी शादी करवादी सब कुछ है, किसी हालत में उसे किसी तरह की पिड़ा नहीं दिखनी चाहिए, पर एक दिन वो बस बाहर निकल गए, उन्होंने ए एक समय बाद हर कोई ऐसा हो जाता है, उन्होंने का, क्या मैं, मैं एक नौजवान राजकुमार हूँ, क्या मैं ऐसा हो जाओंगा, हाँ, ऐसे सभी हो जाते हैं, उन्हें जटका लगा, फिर उन्होंने एक आदमी देखा, जो किसी बीमारी से पिड़ित था, ये आदमी इस नहीं, ये हमारे साथ भी हो सकता है, हलो, और फिर उन्होंने एक अंतिन संसकार देख लिया, एक मृठ शरीर, वो क्या है, उन्होंने का, ये तो हो नई है, हर कोई मरेगा, आपको भी पता है, आप भी मरेंगे, नहीं, क्यूंकि जादा तर लोग सोचते हैं, कि दूसरे मरत नहीं बुद्धी के स्थार पर वो जानते हैं पर वो सोचते हैं कि वो यहां हमेशा के लिए हैं नहीं आपको हमेशा सचेत रहना चाहिए कि आप मरेंगे मरेंगे मतलब आपके पास एक सीमिंत मात्रा में समय और उर्जा है अगर आप इस बारे में हमेशा जागरूख हैं तो आप अपने समय और अपनी उर्जा को कैसे विवस्थित करेंगे आप डिसाइड कीजिए अगर आपको लगता है कि आप सूपर हुमिन हैं आप मरने वाले नहीं हैं दूसरे ही मरते हैं आल दे बेस्ट ये दिनाएगा आप इसे अपनी मृत्यु शहिया पर समझ कर फिर मर सकते हैं देखिए कुछ लोग शायद सोचेंगे कि ये कुछ जादा ही है पर आपको बीमारों के लिए बनाए किसी घर या किसी हॉस्पिटल वार्ड में जाकर सेवा देनी चाहिए जहां लोग मरते हैं आपको ये देखना चाहिए ये बहुत जरूरी है बहुत बहुत जरूरी है तभी आप जीवन के प्रती समवेदन शील बनेंगे जीवन अत्यंत मूलिवान हो जाएगा क्योंकि आपको पता है कि ये सीमित समयावधी है अगर आप ये देखें तो दुरभागे वश आज दुनिया में असी प्रतिशत से जादा लोग जब आखरी पलाता है जब वो मर रहे होते हैं तो वो डरे हुए नहीं होते हैं वो पीड़ा में नहीं होते हैं और कोई भाव नहीं होता है वो बस हैरान होते हैं हैरानीं की एक जलक उन में देखती है क्योंकि सारी जिंदगी उन्होंने बस अपने विचारों और भावनाओं को जिया है जीवन कभी जिया ही नहीं है ये जरूरी है आपको ये समझना ही चाहिए कि एक मनोवय ज्यानिक सच्चाई है जो आपके सिर में है और एक अस्तित्व की सच्चाई है जो जीवन है जादा तर लोग अपनी मनोवय ज्यानिक चीजों को अस्तित्व की सच्चाई समझने की भूल कर रहे हैं आपके विचार और भावनाएं ब्रहम्हंड से जादा महतुपूर्ण हो गए हैं, है ना? हलो? आप जो भी सोचते हैं, जो भी बकवास आप सोचते हैं या फिल करते हैं, क्या वो इस ब्रहम्हंड से भी जादा महतुपूर्ण नहीं हो गया है? इसका मतलब हुआ कि आप अपनी बनाई चीजों को इस स्रिष्टी से जादा महत्पूर बना रहे हैं इसका मतलब है कि आपको पीड़ित होना ही चाहिए अगर आप पीड़ित नहीं होते तो मुझे निराशा होगी हाँ मुझे होगी क्योंकि अगर आपकी अग्यानता आपको पीड़ा नहीं पहुचाती फिर क्या तब मेरा यूस क्या रहे गया क्योंकि इस जाल से बाहर निकलने में बहुत कुछ लगता है फिर किसी की इस अग्यानता के जाल से बाहर निकलने की चेश्टा का क्या मतलब हुआ अगर लोग उस जाल में ही आनंदित रहने लगें तो उसका क्या अर्थ हुआ फिर ग्यान का क्या मतलब हुआ, जानने का क्या मतलब हुआ आत्म ग्यान का क्या अर्थ हुआ, आत्म अनभूती का क्या अर्थ हुआ अगर लोग अपनी अज्ञानता में ही पर्मानंद में रहने लगें क्या मतलब हुआ? जब आप अन्भिग्य हैं तो आपको पिढ़ित होना ही चाहिए और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अभी इस धर्ती पर सबसे बड़ी बुराई कोई बुराई नहीं है ये अग्यानता है